तो दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं एक नया Loan Application ले आ चुका हूं, जहां पर आप बहुत ही आसानी से 100% अप्रूवल के साथ personal loan यहां पर ले सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, मैं एप्लीकेशन के अंदर आ चुका हूं, जिसमें यहां पर आपको तीन टाइप का लोन दिया जाता है। पहला लोन आपका चार लाख रुपये तक का रहता है, जो कि सैलरीड पर्सन के लिए होता है, यानी कि अगर आप जॉब वगैरह करते हैं तो आपको चार लाख रुपये तक का personal loan 100% अप्रूवल के साथ इस एप्लीकेशन से मिल जाएगा। ये मार्केट में नया एप्लीकेशन आया है, ठीक है। सेकंड नंबर आपको यहाँ पर जो है फ्लेक्सी personal loan ऑप्शन आता है, जिसमें आपको एक लाख रुपये तक का किसी को भी यहाँ पर लोन मिल जाएगा। अगर आप सैलरीड पर्सन नहीं भी है तो भी आपको एक लाख रुपये तक का personal loan यहाँ पर 100% अप्रूवल के साथ मिल जाएगा। इसके लिए आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको मैं जो प्रोसेस बताने वाला हूँ, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर लाइव भी दिखा दे रहा हूँ करके, यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस एप्लीकेशन मतलब इस लोन का नाम है फ्लेक्सी personal loan, जिसमें आपको तेरह सौ रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ लोएस्ट इंटरेस्ट पर personal loan मिलता है। इसके लिए कुछ नहीं करना होता है, बस आपको अपना एप्लीकेशन में जो मैंने प्रोसेस बताऊंगा मैं वही प्रोसेस आप करेंगे, आपका लोन 100% अप्रूवल के साथ आपको मिल जाएगा। तो कैसे आपको लोन लेना है, कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, तो चलिए वीडियो को मैं आपको बताता हूं आगे कि कैसे आपको लोन को अप्लाई करने के बाद बैंक अकाउंट में लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि इस एप्लीकेशन से आपको कितने रुपये तक का लोन मिलेगा, कितना आपको इंटरेस्ट देना होगा, कितने दिनों के लिए आपको लोन यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि ये आपको जान लेना चाहिए ताकि आपके साथ बाद में कोई धोखा ना हो। तो देखिए, ये एक बेस्ट Loan Application है 2023 का। इसमें आपको एक लाख एक हज़ार रुपये से लेकर चार लाख रुपये तक का personal loan मिल जाता है। अगर आप ज़्यादा रुपये का लोन नहीं लेना चाहते हैं तो आप कम का भी ले सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर चार लाख रुपये तक का लोन सैलरीड पर्सन को मिलता है, और यहाँ पर अगर आप सैलरीड पर्सन नहीं हैं तो आपको कम लोन यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ मिल जाएगा। यहाँ पर जो आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा वह रहेगा जीरो परसेंट से लेकर twenty nine point nine five percent per annum का, यानी कि एक साल में आपको ट्वेंटी नाइन परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा, ठीक है। लोन जो आपको यहाँ पर मिलेगा वह आपको चार लाख रुपये तक का मिल जाएगा। अब देखिए, ये जो Loan Application है ये लोएस्ट इंटरेस्ट पर आपको लोन प्रोवाइड करती है, सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है 2023 का, ठीक है। लोन जो आपको इसमें मिलेगा वो मिलेगा तीन महीनों से लेकर चौबीस महीनों तक के लिए, यानी कि चौबीस महीनों तक के लिए आप इस Loan Application से ईएमआई यानी कि भर सकते हैं चौबीस महीने तक, ठीक है। यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट लगेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, इसमें आपका डॉक्यूमेंट जो रहेगा वो रहेगा आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, और आपके पास ये सब डॉक्यूमेंट अगर है, आधार कार्ड, पैन कार्ड आपके पास अगर है तो आप इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और लोन ले सकते हैं। अब मैं आपको लोन अप्लाई करके बैंक अकाउंट में पैसे को लेने का प्रोसेस बताता हूं। सबसे पहले आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। एप्लीकेशन को कहां से इंस्टॉल करना है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। बस आपको यहां पर प्रोसेस पहले देख लेना है कि कैसे मैं आपको अप्लाई करके प्रोसेस दिखा रहा हूं। उसके बाद आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके लोन के लिए अप्लाई करेंगे।
एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे, अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आप यहाँ पर कितने प्रकार के लोन ले सकते हैं। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, आपको login sign up with mobile पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। अब एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी डाल के सबमिट करेंगे। एंड ओटीपी सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा खाली बॉक्स का, खाली बॉक्स को टिक करेंगे और I agree के ऑप्शन पर नीचे आप क्लिक करेंगे। व्हाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करेंगे, अलाउ के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब कुछ सेकंड यहाँ पर वेट करेंगे। अब आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा enter your PAN card number का, यानी कि यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पर ऊपर में डाल देना है। दोनों खाली बॉक्स को आपको टिक कर देना है और सबमिट के ऑप्शन पर नीचे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप पैन कार्ड नंबर डाल के नेक्स्ट करेंगे। आपको यहाँ पर नेक्स्ट पेज में आप आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना इनकम डिटेल्स फिल करना होगा। तो देखिए सबसे पहले नंबर पर ऊपर में ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट टाइप का, यानी कि आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है। अगर आप सैलरीड पर्सन है, कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो सैलरीड कर सकते हैं। अगर आप खुद का काम करते हैं, खुद का बिजनेस करते हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मंथली सैलरी और इनकम, यानी कि यहाँ पर आपका मंथली कमाई कितना है वो आप मंथली कमाई डाल देंगे, खाली बॉक्स को टिक करेंगे और नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आप क्लिक करेंगे। अब आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। यहाँ पर आपको अपना केवाईसी डॉक्यूमेंट कंप्लीट करना होगा और जनरल इन्फॉर्मेशन में आपका अपना नाम, एड्रेस वगैरह फिल करना होगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले केवाईसी डॉक्यूमेंट में क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करने के लिए दो फोटो अपलोड करना होगा। पहला आपका आधार कार्ड का फोटो अपलोड करना होगा एंड सेकंड आपको एक सेल्फी अपलोड करना होगा। और उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट का, जो कि आप नीचे देख पा रहे होंगे। सबमिट पे आपको क्लिक करना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहला काम क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप अपलोड पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पर कैमरा ओपन होके आ जाएगा। आपका जो आधार कार्ड है उसका फ़ोटो आपको अपलोड कर देना है, दोनों साइड का, फ्रंट साइड और बैक साइड का। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेल्फी का, कैप्चर पे क्लिक करेंगे और अपना आपको यहाँ पर अपना एक सेल्फी अपलोड कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना आधार कार्ड का फ़ोटो और अब एक सेल्फी अपलोड जो यहाँ पर कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप जो है आधार कार्ड फोटो अपलोड कर लेंगे, आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर बाकी रहा जनरल इन्फॉर्मेशन, तो आपको जनरल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। अब आपको जनरल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपना एजुकेशन कहाँ तक पढ़े लिखे वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका ऑक्यूपेशन क्या है, प्रोफेशन क्या है वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आपका कम्युनिकेशन एड्रेस का, यानी कि आपका जो आधार कार्ड में एड्रेस है वही एड्रेस पर अगर आप अभी रह रहे हैं तो सेम एज केवाईसी डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। अगर आप दूसरा एड्रेस पे रह रहे हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका यहाँ पर रेसिडेंस सेलेक्ट मतलब कर लेंगे।
और नीचे आपको टोटली सिलेक्ट करने के बाद ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे। अब आप सारा प्रोसेस कंप्लीट करके एप्लीकेशन को सबमिट कर देंगे तो आपका यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेरा एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है। अब आपका यहाँ पर जो है एप्लीकेशन की तरफ से, जो एप्लीकेशन जो ऐप की मदद से आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उनका तरफ से यहाँ पर आपके एप्लीकेशन को चेक किया जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर अगर एलिजिबल रहेंगे तो आपको यहाँ पर एलिजिबल बताया जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पर अपना बैंक डिटेल्स डालकर अपने अमाउंट को, जो भी लोन अमाउंट आपका अप्रूव्ड होगा, जैसे कि एज एग्जाम्पल आपका पाँच हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव्ड होता है तो उसको आप यहाँ पर विथड्रॉ पे क्लिक करके अपना अमाउंट को डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। यहाँ पर आपका कुछ टाइम वेट करना होगा, उसके बाद अपने आप यहाँ पर एलिजिबल का मैसेज आ जाएगा, लिखा हुआ आ जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप अपना बैंक डिटेल्स डालेंगे। आपका जो भी लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है उस लोन अमाउंट को आप डायरेक्टली बैंक अकाउंट में विथड्रॉ कर पाएंगे। तो इस प्रकार से आप इस एप्लीकेशन से बहुत ही आसानी से लोएस्ट इंटरेस्ट पर लोन ले सकते हैं। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप यहाँ पर इसका जो कस्टमर केयर नंबर रहता है उसको भी मैं आपको बता दूंगा। कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। अब एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर पर आएंगे और यहाँ पर आप सर्च करेंगे क्रेडिट बी, ठीक है, ये लिख के आप सर्च करेंगे, आपके सामने आ जाएगा credit B quick personal loan app, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये क्विक personal loan application है। यहाँ से आप चार लाख रुपए तक का personal loan ले सकते हैं अगर आपका सिविल ठीक रहा तो। अगर आपका सिविल ख़राब है तो भी आपको दो पाँच हज़ार रुपये का personal loan मिल जाएगा। जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है उसी प्रोसेस से आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, कुछ भी गड़बड़ी आपको नहीं करना है। मैं आपको, मैंने आपको जो भी बताया है, पहले आपको अपना पैन डिटेल्स डालकर अपना इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करना है, केवाईसी कंप्लीट करना है, उसके बाद एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। उसके बाद एप्लीकेशन को चेक करके आपका बताया जाएगा कि आप एलिजिबल है या नहीं है। अब देखिए, अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है इस एप्लीकेशन से लोन लेने में तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। देखिए यहाँ पर आपको कस्टमर सपोर्ट का नंबर मिलता है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इन नंबर पर आप कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं, आपका जो भी प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ personal loan अभी जो है लेना है। अगर आप लेना चाहते हैं एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और लोन मैंने जैसा बताया है उस प्रकार से अप्लाई कीजिए। एंड सेकंड नंबर बात, अगर आपको इस एप्लीकेशन से बाय चांस लोन नहीं मिलता है तो और एक एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, उससे आप अप्लाई करके हंड्रेड परसेंट आप जो वहाँ से भी लोन एक बार एक बार आप ट्राई कर सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।